प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदियाज राजस्थान के उदैपूर का करेंगे दौरा 15,000 करोर रुपे की लागत वाली परियोचनाओं का करेंगे शलन्या से उदैपूर में इक जन सभा को भी करेंगे संभोगे राम रहीम के बाद सतलो का आश्रम संचालक संत राम पाल के खिलाफ चल रहे दो कीस में हिसार गोट आज सुनाएगा पैसला हिसार में धारा एक चवालीस लागू राम पाल देश्थरों के एक मामले में हिसार जेल बपाद राम रहीम के गुफा पर आज होगा बड़ा खुला सा राम रहीम के करीबी माने जाने वाले भूपेन जिसे इंग प्रेस कॉंटर्स कर खोलेंगे पोल रेफ पीडिताओं ने पूर्व पीयम अटल बिहारी बाच्चुपई फिज़े लेगा नगर मुंबई की ओर जा रही दुरंतो एक्स्प्रेस पक्री से उत्री हादसे में साथ गोग्या हुए दिर्माना ग्रस्ट किसी के हताहत होने की कोई ख़ब नवसकार आप देख रहे हैं नेशन लाइव और मैं हूँ आपके साथ निहा कुपता हर्यान के बरवाला अस्थित सतलोक आश्रम सचालक संतर रामपाल के खिलाफ चल रहे दो केसों में हिसार कोट आज अपना फैसला सुनाएगा इसके मदनजर हिसार में धारह 144 से लागू कर दी गई हैं वीते बुधवार को संतर रामपाल के खिलाफ दर्ज एफायार नमबर 201, 426, 427 और 433 के तहत पेशी हुई थी कोट ने एफायार नमबर 426 और 427 का फैसला सुरक्षित रख लिया था जानकारे के मताबिक संतर रामपाल पर एफायार नमबर 426 में सरकारी कारे में बाधा डालने और 427 में आश्रम में जबरन लोगों को बंधग बनाने का केस दर्ज है इन तोनों मामलों में संतर रामपाल के अलावा प्रीतम सिंग, राजेंदर, रामफल, विरेंदर, पुर्शोत, अंबलजीत, राजकपूर, ढाका को भी आरोपी बनाया गया है बतादे की कबीर पंथे विचारधारा के समर्था कसंतर रामपाल दासत देश द्रों के एक मामले में इन दिनों हसार जेल में बन्द है हसार के बरवाला में तीन साल पहले हुए विवात के बाद उन्हें गिरफतार कर लिया गया था रेप केस में सजा मिनने के बाद अब गुरमीत रामरहीं की पोल एक के बाद ठुलती जा रहे अब इस कड़ी में उनके बेहद करीबी माने जाने वाले भूपेंदिर निस«ग बाबारामरहीं की गुफा को लेकर प्रेस कॉन्फरेंस में बड़ा खुला सा करने वाले बताया जा रहा है कि गुर्मीत राम रहीम की कुप्त गुफाओं को लेकर साध्वियों से मेलचोल का भुपेंदर सिंग चस्मदीत एक कवा हैं कोरतब है कि बाबा राम रहीम की गुफा को लेकर अब तक कई कहानिया सामने आती रही हैं गुफ़ा के बारे में कहा जाता रहा है कि राम रहीम ने यहीं उन साधवीों का रेप किया था जिनके कारण आज वो सलाखों के पीछे हैं आपको बता दें कि रेप पिड़ता ने ततकालीन पीम अडल बिहारी वाचपई को भीजे लिटर में गुफा का जिक्र भी किया था पिम नरींद्र मोदी आज राजस्थान के उद्यपूर का दोरा करेंगे यहां पिम मोदी करीब 15,000 करोड रुपए की लागत वाली सब ही पर योजनाओ का शला न्यास करेंगे जिसके बाद वो प्रताप गौरफ के इंद्र भी जाएंगे जहां प्रदरशनी के माध्यम से महराणा प्रताप के जीवन और वीरता के बारे में जानकारी दी जाएगे बता दे कि सोमवार को मोदी ने ट्वीट किया था मंगलवार को मैं वीर्ता की धर्ती राजिस्थान जाओंगा जहां मैं प्रमुख राष्ट्रे राजमार्ग पर योजनाव का उद्खाटन करूंगा और आधार शिला रखी जाएगी साथ ही उन्होंने ये भी लिखा कि मैं उद्ख पूर में एक जन सभा को भी संबोधित करूंगा अब दिली के इंद्रा गांधी एरपोर्ट पर मुसाफिरों को परिशानी नहीं होगी क्योंकि अब वहाँ पर एक आईजी एरपोर्ट पर एक नया सिस्टम बना दिया गया है और सिस्टम का नाम है आटोमाटिक ट्रे रिट्रीविल सिस्टम इसके तहट एक सरे के आगे और पीछे एक कन्वियर बेल्ट लगाई जाएगी इस बेल्ट में खास तरहे की ट्रे रखने की जगह बनी होगी जिसके जरिये जाच हो सकेगी इस सिस्टम की शुरुआत अगले महीने से हो सकती है सिस्टम की खासियत यह है कि यह सामान तोर पर बैग की जाच कर रहा होगा तब अगर किसी प्रकार का संदिक्द बैग आता है तो वो खुद ही उसे अलग कर देगा नई दिली के इंद्रा गांधे इंदराश्टे हवाई अड़े को जल्द ही एक नया तर्मिनल T3 मिल जाएगा बिहार में बाड ने बीते महिनों में भीशन तबाही मचा रखी है अब भी कई जलों में बाड का पानी लगातार बहरा है बिहार में बाड से मरने वालों का आकड़ा हर दिन बढ़ रहा है बाड की चपेट में आने से 32 लोगों की मौत हो चुकी है राज में बाड से अब तक कुल 514 लोगों की जान जा चुकी है बता दें कि सोमवार को मुखे मंतरी नतेश कुमार ने वीडियो कॉनफरेंसिंग के जरिये सभी जिलाधर अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की थी और कई आवश्यक नरदेश भी दिये थे वही बिहार राज आपदा प्रवंधन वभाक के अधिकारी के मुताविक बाड गरस्त जिलों के प्रभावत इलाकों से अब बाड का पानी उतर रहा है लेकिन अभी भी राज के 19 जिलों के कई प्रखंडों में लगभग लोग प्रभावत हैं बाड की चपेट में आने से मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है बिहार में आरजेडी की रैली के बाद राजनेतिक रूप से शांती दिख रही है लेकिन पाठियों के अंदर लगातार घमासां मचा हुआ है लालो प्रसाद यादव की रैली में नितीश कुमार के बीजेपी के साथ सरकार बनाने को लेकर खुम बतीर चले इन सब के बीच सरकार को मजबूत करने की कोशिश भी हो रही है अगले चन्द दिनों में विहार में राजनैतिक उथल पुथल हो सकती है और सबसे पहले कॉंग्रिस से इसका शिकार बन सकती है सूतरों की माने तो कॉंग्रिस में जबरदस्त तूट होने जा रही है सारी बात तो तै हो गई है कॉंग्रिस के कई विधायकों को आरजेटी का साथ भी रास नहीं आ रहा है चाहे वो विचारधारा का मामला हो या फिर छेतर में वोटो का हसाब किताब हो आरजेटी की रैली में कॉंग्रस अध्याक्षर सूनिया गांथी बिमार होने की वजह से नहीं गई थी तो कॉंग्रिस के उपाध्याक्षर राखूल गांथी विदेश में होने की वजह से वहाँ नहीं पहुचे थे ऐसे में कॉंग्रिस के विधायकों को रास्ता बदलना ही उचत तर लग रहा द्यमुक शमी के डिप्टी सियम और डॉक्टर निर्मल डिसी ऑफिस समेथ कल के विभागों का आउच्चक दॉरा करने से अधिकारियों में हरकम्त मच गया अपने और चक दौरे में डॉक्टर सिंग न अधिकार्यों से उनके कामकाश का बियूरा लिया यसादवान उनके साथ अन्य अधिकारी भी वहां मौझूद रहे वहीं मीडिया दौरा रिफ्यूजियों से ज़ले सवाल पर उन्होंने कहा कि केंदर सरकार द्वारा रिफ्यूजियों के लिए सार जारी किया गया मुआफ़जा उन्हें जल्द ही दे दिया जाएगा मैं अपने स्टाफ के साथ पुरे शहर का में टूल कर रहा हूँ सुभा जी डिये की तरफ से हमने सफाई प्यान किया तो उसके बाद जीम सी के लग लग स्पार्स पराम गए पुछ देड़ मीना पहले मैंने टूल करें किया था और वहां कुछ मैंने इस्ट्रक्शन्स पास क मैं और स्पार्स पर फिर गया और मैंने देखा वहां बैंको की मनमानी के खिलाफ जन जागरन अभ्यान मंच की उरसे पटना सिटी के खाजिकला छेतरस थे तरनून के चौरा हे पर विरोध मार्च निकाला गया जहां जन जागरन मंच के सदस्यों ने बैंकों के मनमानी के खिलाफ से जम कर नारबाजी की वहीं मंच के सदस्यों का कहना ये भी था कि प्रधान मंतरी द्वारा लागू की कई मुद्रा लोन यूजना में गरीबों को रोजकार करने के लिए बैंक से लोन लेने का प्राप्थान है लेकिन बैंक के अधिकारी अपनी मनमानी कर रहे हैं और गरीबों के रोजकार के लिए उन्हें मुत्रा लोन नहीं दिया जा रहा है जिसके कारण बेरोजकारी की समस्या दिन पर दिन बढ़ती जा र जो गरीवें के लिए ये बिल्कुल ही गलता देश है इसके खिलाप में आज हम लोग देश प्याती आंदूलन दूरू कर दिया रहे हैं यहां रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए चल लोट रहे हैं मेरे के बाद आपका स्वाकत हैं महाराज के नागपुर से मुंबई के ऊड़ जा रही दूरंतो एक्सप्रेस टिटवाला रेल्वे स्टेशन के पास बे पट्री हो गए हादसे में कुल साथ बोग्यों के दुर घटना गरस्त होने की खबर है जानकारी के नुसार टिटवाला रेल्वे स्टेशन के पास यह हादसा हुआ बता दे कि ट्रेन के छे एसी डिबबे और इंजन पट्री से उतर गए यात्रियों के नुसार जहां हादसा हुआ वहाँ पर भारी बारिश से लैंड स्लाइड भी हुई थी फ़ल्हाल रेल्वे की ओर से किसी तरह की मदद लोगों तक नहीं पहुच पाई ये घटना टिटवाला और असन गाओं के बीच हुई है और किसी के हताहत होने की भी कोई खबर नहीं है बिहार के पटना सिटी के आलम गंज थाना इलाके की गुड मंडी में एक कपड़ी के गोदा में आग लगने से इलाके में भकतर मच गए इस्थानी लगों की सूचना पर मौके पर फायर ब्रिकेट की 11 गारियों ने काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया आग लगने का कारण शौर्ट सरकिट बताया जा रहा यूपी के एटा में एनेचे क्यानवे पर तेज रफतार रोडवेज बस आनियंद्रित होकर खड़े ट्रक में जाग उसी जिसमें बस से के कंड़क्टर समेथ 11 लोग कमभी रूप से घायल हो गए घटना की सूशना मिलते ही मौके पर पहुचे पुलिस ने सभी कायलो को जिला अस्पताल में भरती करवाया जहां तीन लोगों की हालत तर नाजुक होने के चलते उन्हें आगरा रिफर कर दिया गया हाथसे के बाद बस चालक मौके से फरार हो गया बताया जा रहा है कि बस चालक शराप के नशे में था और बस को काफी तेज गती से चला रहा था फिलहाल हाथसे की पूरी जाच पुलिस कर रही है जो दिल्ली से फराकबा जा रही थी और पिल्योग का असपास इसने बस वाले ने ख़ड़े ट्रक में टक्कर लगी जिससे के आठ घायल मरीज जलास पतालेटा में आये जिसमें की चार मरीज तीम मरीज करना जीए गभिल यूपी के हरतोई में महिला के साथ कथित रूप से बदसलूकी के मामले को लेकर नाराज महिलाओं ने एस पी आफिस के सामने धरना पदरशन किया और इसी के साथ शहर कोतवाल भगवान सिंग का पुतला भी जलाया महिलाओं ने मामले में कोतवाल के विरुद्ध शिकायत पत्र देकर कारवाई के जाने की मांगी दरसल महिला से छेट छाड के आरोप में शहर कोतवाल पर मुकत्मा चल रहा है इसी को लेकर शहर कोतवाल उसके घर पहुचा और महिला के घर का सामान तोड़ फोड़ दिया उसके बाद महिला के साथ मारपीट भी की इसके बाद जब पेड़त महिला ने आंगन बाड़ी कार कत्रियों को बताया तब जाकर कोतवाल ने महिला और उसके विकलांग बेटे को छोड़ा इसी को लेकर महिलाओं ने पुतला जला का शिकायत S.P. से की जिसके बाद मामले की जाँच सीयो को सौब दी गए फिर जब यह थाने नहीं गई तो दुबारा फुलिस तीन बजे गई और इनको वहां से पकड़ के ले आई कही चलो अब जेल बेशते तुम्हें पता चलेगा थाने पर एक लड़का है तो वह में जील गया है तो उनका ये कहना है रहय क्वाधि जाल ट्रमें भातला गया है लुकिंग एक और ब्रेक के लिए चल दोटें प्रेक के बाद आपका स्वागत है यूपी के सहारनपूर के थाना रामपूर पुलिस सहवा स्वाथ टीम ने मिलकर एक लूट की सुशना पर घेरे बंदी की बता दे के पोलस और बदमाशों के वीच के मुट भीड में एक बदमाश के पैर में गोली लगी और उससे गिरफ्तार कर लिया गया लेकिन दूसरा बदमाश मुकस से भागने में कामयाब रहा पकड़े गए बदमाश के पैर में कोली लगने के कारण उसका अलाज सहारणपुर के जिलासपताल में चल रहा है वही पकड़े गए एक आरूपी टीपू के परजन पुलिस पर भी जूती मुटभीड का आरूप लगा रहे कर नहारा था नहाते वे उसका फून आया फैसल कोई लड़का है इंद्रा चौक पा हो बड़ी मौ से मिला मिलके एस ओजी वाले सुएल को ने साथ रख रख था था अब हमें इसके बारे मां पता नहीं पांच बजे महां से उठा के लिए गया सुएल ने गोली मारी या फैसल ने मारी इस बारे महां में कुछ बता नहीं हम कप्तान साथ के भी गयते हैं जितने बड़े अधिकारी सब के गया सब ने यह का यह पुलिस के अंडर मैं माम लाओगा भी पुलिस को पता हो भी गोली किस इंथान ने मारी कि अधान चांबर खल रात लगवा बारा बजे के एक बैक लोटने की सूचना मलयपूर रोड़ पर थाना रामपूर में हैं थी जिसमें थाना रामपूर पुलिस ने क्राइम परान्च की टीम और थाना राता की टीम थे खर करके बदमाश और यह प्रयास Baptist रिख ए जिसमें जाविब्सारी में एक बदमाश के पेर में बोल वे होई यूवक्त की हत्या का पूलस ने खुलासा कर दिया है यहां पीछ जाँ पीछे बाता कर रहा था जब महावीर हाथ्रस से वापस अपने गाउं पहुचा तो उसने जबे बेशने की बात भतिजे से की जिससे सुनकर भतिजे भूपेंदर ने अपना आपक हो दिया और अपने दोस्त के साथ मिलकर चाचा महावीर की हत्या कर दे फिलहाल पुलिस ने वतक के भतीजे को गिरफतार कर लिया है जबकि उसका साथ ही फरार है जिसकी तलाश पुलिस कर रही मारारा ठाना चित में 26 तारीक को एक अग्याद सव रामा दुआ था जिसमें हत्यागा कारण इसकी नहीं हो राधा है मारारा ठीज ने साराणी काम किया इसमें बहुत तेजी से लिष्णा करते हुए इसमें अभी उसकी रफतारी कह लिये इसमें उसका मिल्य परिद्ने सिकार किया है जहां एक तरफ यूपी के सीम योगी आदितनाथ ने पूरे उत्तर प्रदेश में पजली विवस्था को सही रूप से चलाने के लिए नए नियम बना है वही दूसरी तरफ खुद उनके ही अधिकारी उनके समियम को ताक पर रखकर बिजली की लापरवाही कर रहे है ताजा मामला गाजियाबाद के सिहानी गेट अंतरगत नंद ग्राम का है जहां पर बिजली घर में जूनियर अंजीनियर के ओफिस में उस वक्त सारे बिजली के उपकरन चालू मिले जब उसमें कोई नहीं था जहां एक तरफ बिजली चोड़ी करने वालों के खिलाफ सरकार कड़े एक्शन उठा रही है तो वाई दूसरी तरफ खुदी अधिकारी बिजली को वेस्ट करते हुए नजर आ रहे मतुरा प्रशासन ने जिले में पॉलिथीन के इस्तमाल को पूरी तरह से बंद करने के लिए अब कमर कसली है उचिने आले की ओर से मतुरा वरंदावन में पॉलिथीन पर प्रतिबंद को लेकर जारी आदेशों का हवाला देते हुए नगरायुक ने बताया कि प्लास्टिक बैक्स का अस्तमाल पूरी तरह से बंद करने के लिए प्रशासन के ओर से जाग रुकता अभ्यान चलाया जाएंगे जिन में दुकानदारों और लोगों से पॉलिथीन का अस्तमाल ना करने की अपील की जाएगी वहीं उन्होंने निर्देशों का उलंगन करने वालों के खिलाफ जालान की कारवाई करने की भी बात गही नगर आयोक ने बताया कि स्वक्ष भारत अभ्यान सफल हो इसके लिए साफ सफाई का जाइजा लेने के लिए समय समय पर आप्ट चक करने रिक्षन भी किया जाएगा यूपी के हमीरपूर में जोरदार बारिश होने के दौरा नालग अलग स्थानों में आकाशे बिजली गिरने से 6 लोगों की तरतनाक मौत हो गए वहीं एक दरजन से अधिक लोग गंभी रूप से घायल हो गए घायलों को इलाज के लिए विभिन अस्पतालों में भरती कराया गया तो वहीं खटना की जानकारी मिलते ही जिला प्रशासन में हरकम पच गया हाला कि प्रशासन की ओर से क से अधिकारी पीड़तों से मिलने वहां नहीं पाचा क्या हुआ है? लेकिन ये भी मरत्तु की खबर है लेकि इसकी पोस्मार्टम रिपोर्ट कराई जाएगी पोस्मार्टम रिपोर्ट में जब किलियर होगा कि नहीं बिजली गिरने से तब इनको नीमा नुशा जो भी जैवी आद्दा के तहता है यूपी के बलिया में अपनी मागू को लेकर छातर संगठनों द्वारा छातर कर्फ्यू के दौरान प्रदर्शन कर रहे छातरों और पुलिस के बीच नोग जोख हो गई काफी प्रदर्शनकारी छातरों को गिरफतार भी कर लिया गया बतादे कि छातर संगठन छातर निताओं पर दज मुकदमों और पूर्व में गिरफतार छातर निताओं को गैर जनपत की जेलों में शिफ्ट किया जाने का वरूत कर रहे थे तो वहीं छात्र निताओं का आरोप है कि बल्या पुलिस जिले के मंत्री उपेंद्र तिवारी के इशारे पर काम कर रही है और छात्रों पर फरसी मुकत में मंत्री के इशारे पर किये जा रहे हैं कि इस बुलिटी में फिलहाल इतना ही नर्जर डालेंगे सवक की हैद्लाइस पर पीम नरेंद्र मोदी आज राजस्थान के उदैपूर का करेंगे दौरा 15,000 करोर की लागत वाली सभी परियोचनाओं का करेंगे शिलन्यास उदैपूर में एक जिन सफ़ा को भी करेंगे संबोद राम रहीं के बाद सत्लोक आश्रम सचालत संतर राम पाल के खिलाफ चल रहे दो किसों में हिसार कोट आज सुनाएगा फैसला हिसार में धारा एक जवाली से लागो राम रहीं की खुफ़ा पर आज होगा बड़ा खुलासा राम रहीं के करीबी माने जाने वाले भुपेंदर सिंग प्रेस कॉन्फरेंस कर खोलेंगे पोल रेफ पील ताउन ने पूर्स पीयम अटल बिहारी बाचपई को भेजे लेटर में खुफ़ा का किया था जिक्त कहर लगातार जारी पिछल 24 गंटों में बार ने ली 32 लोगों की जान मरने वालों का आकड़ा पहुचा 514 के पार कई जिलों में प्रले लगातार जाए